जेहें दोस्तों निमातरों देश में पठान हिट हुई या नई हुई इसकी एक बहुत बड़ी बहस चली थी शारुखान के उपर लोगों ने आरूप लगाया थे कि भई ये मूवी जो है इनोंने खुद ही अपने पैसों से टिक्टे खरिदवाई हैं और सब कुछ फेक कलेक्शन दिखाया जा रहा है एक बड़ा वर्ग हमारे देश में इस बात को मानता भी है हो सकता है उसमें सच्चाई भी हो लेकिन सबी चीजों के बीच में खबर ये निकल कर अब आ रही है कि पठान से जो भी कुछ कमाई हुई है उसे डिस्ट्रिबूटर्स को मेकर्स को सब को अपना अपना हिसा देने के बाद शारुक खान के हिस्से में भी करीब करीब 200 करोड रुपे आए इतना तो बजट भी नहीं होता कई मूवीज का जितना कि इनके हिस्से में आ गया है अब इस बात में मैं जानता हूँ कई लोग विरो दफास रखेंगे कि भी ऐसा हुआ है या नहीं हुआ है लेकिन इस प्रकार की खबरें बहार आ रही है तो हम आपके साथ साजा कर रहे हैं देखे शारुक खान की फिल्म पठान ने कमाई के सारे रिकॉर्ड को ध्वस्त कर दिया है हम फिलहाल के लिए इस चीज़ को थोड़ी देरिक लिए माल लेते है फिल्म ने वर्ल्ड वैड एक हजार पचास करोड रुपए की कमाई करी है जैसा की बताया जा रहा है और इतिहास रच दिया है अब एक और ताजा रिपोर्ट की अगर माने तो शारुक ने इस फिल्म के लिए एक रुपए की फीस नहीं ली थी अबुमन देखा जाता है कि एक्टर्स फिल्म साइन करने के बाद अपनी फीस तैगर लेते हैं लेकिन शारुक ने ऐसा कुछ भी नहीं किया था शारुक ने फीस नहीं लेकर फिल्म की कमाई में 60% हिस्सेदारी ली थी इस हिसाब से उन्होंने पठान से तकरीबं 200 करोड रुपए की कमाई करी है बॉलिवड हंगामा की रिपोर्ट के मताविक पठान ने सिर्फ भारत में ही 545 करोड रुपए का कलेक्शन लिया है जबकि ओवरसीज में फिल्म ने 396 करोड रुपए कमाई करी इस हिसाब से फिल्म की कुल कमाई हो गई 1050 करोड रुपए इसमें से इंडियन डिस्रिब्यूटर्स को 245 करोड रुपए और विदेशी डिस्रिब्यूटर्स को 178 करोड रुपए मिले फिल्म के डिजिटल और मीडे राइट्स की बात करें तो ये सब कुल जमा होकर 180 करोड रुपए बने थे तो कुल मिला जुलाकर फिल्म को बनाने वाली प्रोड़क्शन कमपनी ये शिराज फिल्म्स के हिस्से में 333 करोड रुपए का मुनाफ़ा आया शारुक ने फिल्म को साइन करने के बाद कोई अमाउट नहीं लिया था हम अक्सर देखते हैं कि एक्टर्स कोई भी फिल्म करने से पहले ही अपनी फीस को लेकर साइड में हो जाते हैं इसके बाद उनको मतलब नहीं होता कि ये मूवी चल रही है या नहीं कर रही है अब फिल्म कितनी कमाई कर रही है इससे भी उनको फर्क नहीं पड़ता हाला कि शारुक खान ने पठान के केस में ऐसा नहीं होने दिया क्योंकि कई बर ऐसा होता ही एक्टर सौ करोड रुपए की फीस लेकर साइड बहन जाते हैं और बाद में मूवी दस करोड रुपए के लिए भी तरसती है शारुक खान ने फिल्म के कमाई में साट परसेंट हिस्दारी लेने का फैसला किया मतलब कि अगर फिल्म फ्लॉप होती है तो उनके खाते में एक ठेंगा आएगा अब यश्राज ने इस फिल्म से के तकरीबन जैसी की रिपोर्ट से बताय जा रहा है तीन सो तैंस करोड रुपए की प्रॉफिट कमाया है इस हिसाब से शारुक के खाते में तकरीबन दो सो करोड रुपए आ गए यूँ कहें तो पठान ने हिंदी फिल्म इंडस्ट्री को एक आक्सीजन देने का भी काम किया फिल्में आए दिन फ्लॉप हो रही थे गिंती की कुछ फिल्मों को छोड़ दिया जाए तो सभी फिल्में पिछले दो सालों में बुरी तरह से फेल हुई फिल्मों के लगातार फ्लॉप होने से प्रोडूसर साई डिस्रिबूटर्स को काफी नुकसान उठाना पड़ा था दृष्टेम 2, भूलबलयय 2, गंगुबाई कटे अवाडी और दकश्मीर फैल जैसी कुछ एक मुठी पर फिल्मों को छोड़ दें तो बॉक्स आफ़िस पर अच्छा कारूबार करने वाली मूवीज मौजूद थी ही नहीं शारुक खान पिछले चार साल से वैसे भी बड़े परदे से गाया थे तो इन चार सालों में उन्होंने कई फिल्मों में कैमियो जरूर किये लेकिन उनकी कोई भी सोलो रिलीज फिल्म नजर नहीं आ रही थी ऐसे में सबको उमीद थी कि खुद शारुक खान के लिए ये मूवी काफी ज़ादा इंपॉर्टेंट थी इसलिए सबको उमीद थी कि भी शारुक इस मूवी में कुछ ना कुछ बड़ा काम जरूर करके जाएंगे जब फिल्म रिलीज हुई तो इसने पहले ही दिन रिकॉर्ड बनाना शुरू कर दिये यहां तक कि इसने बाहुवली 2 के 6 साल पुराने रिकॉर्ड को 38 दिनों में तोड़ दिये बाहुवली 2 के हिंदी वर्जिन ने 510 करोड रुपए का लाइफ टाइम कलेक्शन किया था बाहुवली 2 पहली फिल्म थी जिसने 500 करोड रुपए के कलब में इंट्री मारी थी या यह कह है उसी ने 500 करोड का कलब बनाया था लेकिन अब पठान ने 545 करोड रुपए कमा कर यह रिकॉर्ड बनाया है और इसको तोड़ना अब फिर से कुछ आने वाले सालों में किसी मूवी के लिए मुश्किर होगा हाला कि जिस तरीके से आजकर कमाई के आखड़े 1000 करोड को टच कर रहे हैं इस मूवी का आखड़ा या किसी और आने वाली मूवी का आखड़ा जल्दी ही इस आखड़े को पार कर लेगा इस प्रकार की भी उमीदें जताई जा रही है बड़ी बात लेकिन इस सब की बीच में यही है कि शारुक खान के खाते में मतलब किसी मूवी के नाम पर 200 क्रोड रुपे आए खेर यह वाला बिजनस मॉडल कहीं नहीं ठीक भी लगता है कुछ एक लोग रहते हैं जो मूवी में काम करने के नाम पर 100-700 क्रोड रुपे ले काफी काम करने वाला है कुछ ऐसी मॉडल के ऊपर सुनने में आ रहा है कि सल्मान खान भी काम कर रहा है इसलिए उनकी मूवी किसी का भाई किसी की जान का फिलहाल का जो बजट है वो मातर 100 क्रोड रुपे का बताया जा रहा है हो सकता है वह भी आप प्रॉफिट में हिस्सा लेंगे और ऐसा ही कई सारे बड़े सितारे और भी कर रहे हैं आपका इस बारे में क्या कहना है कमेंट करके जरूर बताईएगा मेरे स्वीडियों विलाता है जाहे हैं